और संसद की सुरक्षा में बड़ी चूक के मामले में उधर कांग्रेस सांसद Adhir Ranjan Chowdhury ने लोकसभा अध्यक्ष को चिट्ठी लिखी है। उन्होंने निलंबित सांसदों पर किए गए फैसले को वापस लेने की मांग की है। साथ ही उन्होंने गृहमंत्री अमित शाह के बयान की भी मांग की है। Adhir Ranjan Chowdhury ने संसद की गैलरी में आने वाले दर्शकों को लेकर एक प्रोटोकॉल बनाने की भी मांग इस चिट्ठी में रखी है। और सीधे चलते हैं हमारे संवाददाता Prashant के पास। Prashant, इस चिट्ठी के जरिए क्या कहना चाह रहे हैं Adhir Ranjan Chowdhury?
जी देखिए, पिछले जब से संसद की सुरक्षा में चूक का मामला आया है उस दिन से ही कांग्रेस और तमाम विपक्षी पार्टियां एक तरह से सरकार पर हमलावर है और उनका उनका कहना है कि इस मामले में गृहमंत्री अमित शाह को पूरा बयान देना चाहिए, पूरे मामले में सफाई देनी चाहिए कि आखिर ऐसे क्यों हुआ और आगे क्या करेक्टिव स्टेप्स उठाए जा रहे हैं। इसके अलावा इस पर एक विस्तृत विस्तृत चर्चा किए जाने की भी मांग की है। उसी मांग को दोहराते हुए Adhir Ranjan Chowdhury जो Lok Sabha में कांग्रेस के नेता हैं, एक तरह से विपक्ष के नेता हैं, वो उन्होंने एक चिट्ठी लिखा है लोकसभा अध्यक्ष को और इन्हीं मामलों को दोहराया है। और उन्होंने सबसे बड़ी मांग ये की है कि चौदह सांसद जो Lok Sabha के जिनको निलंबित किया गया है इस पूरे सत्र के लिए, क्योंकि वो प्लेकार्ड लेकर हाउस में सरकार से जवाब मांग रहे थे, उनका ये कहना है Adhir Ranjan Chowdhury का कि लोकतंत्र में जब इस तरह की घटना हुई है संसद में, लिहाजा अमित शाह को आकर बयान देना चाहिए। उन्होंने दो हज़ार एक के संसद पर हुए हमले का भी हवाला दिया है, जब गृहमंत्री, तब के गृहमंत्री लालकृष्ण आडवाणी ने संसद में इस बारे में बयान दिया था। तो एक तरह से जो तो दो तीन दिनों से जो विपक्ष की मांग है उसी को दोहराया Adhir Ranjan Chowdhury ने और इससे ये साफ हो गया Adhir Ranjan Chowdhury के पत्र से कि जो कल से फिर से जो आखिरी हफ्ता इस सत्र का शुरू होने जा रहा है उसका उसकी भी तस्वीर आप समझ सकती हैं कि कैसी होने वाली है और फिर इस इस पूरे मामले पर हंगामा जारी रहने की उम्मीद है।
जी। बिल्कुल, शुक्रिया इस अपडेट के लिए Prashant आपका।